लिटी चोखा जी हां ये है नेग्स टाइटल खिसारीलाल यादर की फिल्म का और इसलिए खिसारीलाल यादर ने अपना लुक जो है अपने फिल्म के लिए यही रखा हुआ है जो आज कल जिस रूप में है वो जिस गेटप में है वो वही है उनकी फिल्म लिटी चोखा का गेटप आपको बता दे कि यह फिल्म बड़े ही लार्ज स्केल पे बनाई जा रही है इसके लिए खेसारी लाल यादों ने अपनी मशल बिल्ड की है साथी साथ खेसारी लाल यादों लॉकडाउन खुलने का इंतजार कर रहे थे लेकिन सुनने में आ रहा है कि खेसारी ने अब वो सारा प्लान कैंजल किया है बड़ी ही कम टीम के साथ लॉकडाउन का पालन करते हुए इस विल्म की शूटिंग की जाएगी सु रागवानी के उपर बजने लगी है कि खेसारी लाल यादों को आप्शन के रूप में शहर अफसा मिल चुकी है वैसे शहर अफसा और खेसारी की जोड़ी को महंदी लगा के रखना त्री में बहुत ही पसंद किया गया था और लोग फिर से इन्हें देखना चाहते हैं इस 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 साथ उन्हें ने जो बॉड़ी बनाई है वουν सब सकुछ इसी 2 लिटी चौखा के लिए है This film के लिए खेसारी ने अपने कुछ करीबी मिर्थों के साथ Colin西aken एस फिल्म को बहुत ही लार्ज स्कयल के बनाने की सोच रहे हैं लिटी चूखा बिहार का ट्रेडिशनल खा लिट्टी चोखा सिर्फ एक खाना ही नहीं है लिट्टी चोखा एक इमोशन है लिट्टी चोखा एक पूरी तरह से संस्कृति को प्रस्तृत करती हुई फिल्म होगी आपको यह बता दें कि खेसारी लाल यादव ने पहले सही अपने डिरेक्टर और प्रिड्यूसर को कह लोगों को पटाचलेगा कि किस तरह की फिल्म है । हिसारी जिस तरह का concern दिखा रहे हैं उसे देखकर यही लग रहा है हिसारी लाल यादो अपने इस film को लेकर काफी emotional भी है क्योंकि यह film उनकी सब्धेता संस्कृति को दिखाती हुए यानि कि बिहार की सब्धेता और संस्कृति को दिखाएगी और migrant people जो की बिहार और यूपी को छोड़ कर दूसरे राजियों में दूसरे देशों में बस गये हैं उल्ती समस्या को भी दिखाएगी क्योंकि आपने इतो सुना ही होगा कि जब भी मजदूर यह यूपी बिहार से जाते हैं तो अपने साथ वो लिट्टी चोखा को लेकर ही जाते हैं तो भाई आप तैयार रहिए खेसारी की एक दमदार फिल्म के लिए भुझपुरी जगत की होट और मसाले दार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुम नहीं